नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे IIIT Sonepat में असिस्टेंट प्रोफेसर का जो vacancy निकला है बहुत सारे सब्जेक्ट के लिए, तो इसी के बारे में हम आज डिस्कशन करेंगे। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल फुल्ली डेडिकेटेड है उनके लिए जिन्होंने फ्यूचर में एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, lecturer बनना चाहते हैं। यहाँ हम टीचर से related studies, competitive exams and job के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो इसलिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे जो हमारा जो सोशल मीडिया साइट दिया गया है Facebook, Twitter और LinkedIn को आप फॉलो कीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो यह है इसका official website Indian Institute of Information Technology Sonepat. तो यहाँ मेंशन किया गया है जॉब्स, तो हम जॉब्स के ऊपर क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ मेंशन किया गया है, ये पब्लिश हुआ है 19/5/2021 को। Headline, applications are invited to the teaching position, last date for receipt of application is up to 9/6/2021 5 PM। तो इसका जो लास्ट डेट है ये है 9 जून 2021। तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं डिटेल्स के लिए। तो यह है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो आप देख सकते हो ये बहुत सारा vacancy निकला है। यहाँ मेंशन किया गया है the department of computer science and engineering and department of information technology, ये दोनों डिपार्टमेंट में ये सारे के सारे vacancy निकला है। तो आप देख सकते हो the name of the post, grade, level, vacancies and reservation category. First post assistant professor in CSC and IT. Next है assistant professor in ECE. Then next post is assistant professor in mathematics and humanities. So total जो ये सारे के सारे जो है ये सारे के सारे ग्रेड 2 में आता है और इसका जो लेवल है ये 10 है। और टोटल vacancy कितना है तीनों में, टोटल vacancy है 9, उसमें से अनरिजर्व्ड है 6, ओबीसी है 2 एंड एससी है 1। यहाँ मेंशन किया गया है note the total salary includes pay in the pay level, transport allowance, dearness allowance, HRA, accommodation and NPS employees contribution as per the government of India's rule from time to time. तो आपको जो भी यहाँ सैलरी मिलेगा, जो भी फैसिलिटी मिलेगा, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल के हिसाब से ही मिलेगा। तो यहाँ आप देख सकते हो असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड 2 का पे लेवल का 10 में जो आता है आपका जो सैलरी ये है 57,700 से लेकर 98,200, ठीक है। और जैसे कि यहाँ मेंशन किया गया है Uh, For further details regarding the submission of application form for the post of assistant professor CSE and IT, assistant professor electronics and communication engineering and assistant professor for basic science grade level 2, please visit institute website. और इसका जो लास्ट डेट है ये है 9 जून 2021 अप टू 5 पी एम। और इसके लिए रिगार्डिंग आपका कुछ भी यदि क्वेरी है तो आप इसको कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ आप देख सकते हो थोड़ा डिटेल्स में जो क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए, जैसे assistant professor C S E, I T and E C E के लिए तो क्वालिफिकेशन चाहिए P H D in relevant discipline with first class at least B tech, B E, M tech, M, M E level और 2 रिसर्च पेपर पब्लिश होना चाहिए। बाकी पेटेंट ग्रांटेड, बाकी जो भी है थोड़ा देख लेना। ठीक इसी प्रकार assistant professor in mathematics and humanities में पीएचडी होना चाहिए और उसके साथ साथ बीएससी या बीए में आपका भी फर्स्ट क्लास होना चाहिए। बीएससी, बीए, एमएससी, एमए में फर्स्ट क्लास होना जरूरी है। और computer science engineering, IT and ECE में आपका जो बैचलर डिग्री है वो इंजीनियरिंग होना जरूरी है, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में ज़रूरी है, कंपलसरी। और बाकी आप स्पेशलाइजेशन देख सकते हो, एरिया के हिसाब से आपका क्या-क्या स्पेशलाइजेशन रहेगा आप यहाँ भी थोड़ा देख सकते हो। मैथमेटिक्स एंड ह्यूमैनिटीज़ में आप यहाँ देख सकते हो, ह्यूमैनिटीज़ में आपका जो स्पेशलाइजेशन होगा ये इंग्लिश और लिंग्विस्टिक्स और मैथमेटिक्स में होगा आपका numerical methods, then discrete methods, discrete mathematics, then differential equation and statistics, then exemption from the faculty, ये थोड़ा सा आप पढ़ लेना। Then general instruction, the institute reserve the right to reject, ये गया था, institute reserve the right to increase the application to submitted hard copies only in the prescribed format. हाँ, ये जो एप्लीकेशन आपको जो भेजना है इसके लिए इसका स्पेसिफिक एक फॉर्मेट है, उस फॉर्मेट को आपको डाउनलोड करके वहाँ सारे के सारे चीज़ को फिलअप करने के बाद आपका सेल्फ अटेस्टेड सारे के सारे सर्टिफिकेट को लगा के आपको इस एड्रेस पर भेजना पड़ेगा। देखिए यहाँ एक एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस पर यहाँ मेंशन किया गया है the application form shall be supplied on the postal request. The candidates are advised to download the same from, uh, inst-, from institute website and the copy of the application, uh, form duly signed and enclosed with the self-attested photocopies of certificate testimonials should reach this address before 9/6/2021, before or on 9/6/2021. तो इसका जो Application Form कहाँ मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा। देखिए ये है Application Form, यहाँ आप देख सकते हो, ये है आपका डिटेल नोटिफिकेशन और ये है आपका Application Form, एक बार देख लीजिए।
तो इसके बाद आपको मेंशन करना पड़ेगा आपका जो Application Form के ऊपर, जो एनवेलप के ऊपर कि आप कौन सा पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, यहाँ मेंशन किया गया है। ठीक है, तो नीचे चलते हैं। बाकी जो भी लिखा हुआ है थोड़ा सा आप पढ़ लीजिए। और यहाँ लिखा गया है कि द क्लैरिफिकेशन क्वेरीज और कॉन्टेक्स्ट ऑफ रिक्रूटमेंट जो भी है आपके पास, तो इस आप कुछ कुछ यदि जानना चाहते हो तो आप इस ईमेल आईडी पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और इसके अलावा देखिए एप्लीकेशन फ़ी या मेंशन किया गया है, जैसे कि candidate from within India general OBC EWS के लिए वन थाउजेंड रुपीज़ और candidate from within India S C S T P W D के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ और candidate from outside India all category के लिए वन थाउजेंड रुपीज़। ये है आपका एप्लीकेशन फ़ी। और इसको आप पे कैसे करोगे? आपको पे करने का दो तरीका है, एक है डिमांड ड्राफ्ट बनाओगे आप ट्रिपल आई टी सोनीपत के नाम से, और एक आप एन ई एफ टी कर सकते हो, ये जो नीचे जो दिया गया बैंक का डिटेल्स। और इसके सारे के सारे जो रिसिप्ट है, ये रिसिप्ट आपके पास रखना पड़ेगा और रिसिप्ट के पीछे आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट डिटेल्स सब लिखना जरूरी है। यहाँ मेंशन किया गया है candidates are required to write his or her name, contact number and the post applied for on back side of the demand draft और NEFT receipt and must attach it with the prescribed application form. तो लिखने के बाद आपको यह अटैच करना पड़ेगा जो आप एप्लीकेशन भेजोगे उसी के साथ। और ये जो एप्लीकेशन फ़ी है ये नॉन रिफंडेबल है, आपको नहीं मिलेगा। देन सबमिशन ऑफ डॉक्यूमेंट, ये डॉक्यूमेंट के साथ साथ आपको क्या क्या भेजना है पूरा एक लिस्ट दिया गया है, आपको थोड़ा यहाँ देख लेना। हाँ, तो Application Form देख लेते हैं। तो ये है इसका Application Form, इसी को डाउनलोड करके आपको फिलअप करना पड़ेगा। फिलअप करने के बाद आपको भेजना पड़ेगा हार्ड कॉपी। ठीक है, इसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, सारे के सारे लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। बाकी आप देख लेना आपका जो calculation of the grade points कैसा होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, इसको थोड़ा सा देख लेना। तो ये था डिटेल्स। तो जितना जल्दी हो सके आप इसको अप्लाई कर दीजिए। इसका जो लास्ट डेट है ये है, जैसे कि मैंने बताया नाइन सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन, और इसका जो लिंक है सारे के सारे मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो thank you, all the best.